Hello everyone, welcome to Naukri Aspirant. उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हम आपके लिए SSC GD Constable की ब्रह्मास्त्र सीरीज की शुरुआत कर चुके हैं। इस सीरीज में हम आपके साथ हिंदी विषय के 2500 प्लस क्वेश्चन की तैयारी करवाएंगे। आज हम आपके साथ 18 फरवरी 2019 की शिफ्ट थर्ड, 19 फरवरी 2019 की शिफ्ट फर्स्ट दो क्वेश्चन पेपर सोल्व करेंगे। तो चलिए पहले 18 फरवरी 2019 की शिफ्ट थर्ड का पेपर देख लेते हैं। जो बच्चे हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना न भूलें। पीडीएफ और नोट्स के लिए आप हमारी वेबसाइट www.naukriaspirant.com पर जाकर विजिट कर सकते हैं। तो फटाफट से वीडियो को शेयर कर दो और वीडियो को लाइक कर दो। फिर हम आज की सीरीज की शुरुआत करते हैं। आप हमारे सोशल प्लेटफॉर्म के साथ भी जुड़ सकते हैं, जिनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो चलिए आज का पहला सवाल है, रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। सबने खाली स्थान बजाई, तो क्या बजाई? तालियां, बोलिया, बाजा, गाल। तो क्या बजाई सबने? बताओ। वेरी गुड, तो सबने तालियां बजाई। आगे बढ़ते हैं। सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। रसोई घर कौन सा सही है चारों में से, बताइए। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री, रसोई घर, ये ठीक है। हेलो एवरीवन, चलो जुड़ जाओ सारे बच्चे। निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो दंग रह जाना मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। तो बताइए, दंग रह जाना क्या अर्थ निकलेगा इसका? चकित हो जाना, परेशान हो जाना, नाराज हो जाना, बदल जाना। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? वेरी गुड, दंग रह जाना, ऑप्शन ए चकित हो जाना। आगे बढ़ते हैं। रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। जो करे वह, आगे बताइए, जो करे वह डैश, तो जागे भरे मरे सोए। जो करे वह, बताइए, वेरी गुड, जो करे वह ऑप्शन बी भरे। चलिए आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए जो सब कुछ जानता हो। कर्मज्ञ, सर्वज्ञ, मर्मज्ञ, अल्पज्ञ। तो जो सब कुछ जानता हो, तो हमारा सही जवाब क्या होगा? ये पहले आ चुका है, तो हमारा सही जवाब है सर्वज्ञ। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, कल नौ बजे आपकी जीके की क्लास होगी। दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए जो कम बोलता हो। जो कम बोलता हो, मितव्ययी, मितभाषी, मूक, वाचाल। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? जो कम बोलता हो। वेरी गुड, कमेंट करके बताओ। हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी मितभाषी। आगे बढ़ते हैं।
दिए गए शब्द का विलोम चुने। दूषित, इसका उल्टा बताओ, भ्रष्ट, प्रदूषित, स्वच्छ, विकृत। तो दूषित का विलोम बताना, तो हमारा सही जवाब क्या होगा? स्वच्छ। आगे बढ़ते हैं। रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। राजीव छत खालिस्तान सो रहा है, तो क्या कर रहा है? पर, से, में, अंदर। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? वेरी गुड, कमेंट करके बताओ। राजीव छत पर सो रहा है, ऑप्शन ए। आगे देखते हैं। दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। राष्ट्र, तो राष्ट्र का पर्यायवाची बताओ। धरती, देश, संसार, बाहर। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? वेरी गुड, ऑप्शन बी, देश। आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। सब्जियां इतनी महंगी है कि उन्हें खरीदते हुए ग्राहक को सोचना पड़ना रहा है। तो बताइए किसमें त्रुटि है? आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं, वाक्य भी दिया गया है, पढ़ो और बताओ। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? किसमें त्रुटि है? वेरी गुड, ऑप्शन ए, सोचना पड़ना रहा है। आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करते हैं तो आप हमारी वेबसाइट www.naukriaspirant.com पर जाकर विजिट कर सकते हैं। यह हमारी वेबसाइट का लोगो है। यहाँ पर आप आने वाले upcoming exam G D H TET, C TET, किसी भी एग्जाम की तैयारी यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ से आपको हर सब्जेक्ट के एमसीक्यू और क्यूज मिल जाएंगे। स्टेट वाइज एग्जाम की तैयारी भी आप यहाँ से कर सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। तो बताइए कौन सा ठीक है चारों में से? वनवास, बनवास, वनवास, वनवास। बताइए चारों में से कौन सा ठीक है? तुम्हारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री, वनवास, ये वाला ठीक है। आगे बढ़ते हैं। रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। बोलने से पहले खालिस्तान करो, तो क्या करो? सोया, खाया, सोचा, पिया। तो बोलने से पहले खाया करो, है ना, या पिया करो? कमेंट करके बताओ। तो हमारा सही जवाब होगा बोलने से पहले सोचा करो। आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। वन प्रकृति की देन है, वे देश से सुंदरता में वृद्धि करते हैं। तो क्या होगा हमारा सही जवाब? बताइए कमेंट करके।
तो किसमें त्रुटि है? वे देश से, ऑप्शन ए इसमें त्रुटि है। आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। तुम्हारे गुरु तुमकी प्रार्थना स्वीकार कर सकते हैं, परंतु हम नहीं। तो बताइए, इसको ठीक करके बनाओ, चारों में से कौन सा ठीक होगा? तो हमारा सही जवाब है, तुम्हारे गुरु तुम्हारी प्रार्थना स्वीकार कर सकते हैं, परंतु हम नहीं। ऑप्शन फोर इज राइट. आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। मुझे जिस वस्तु की आवश्यकता है यह वस्तु तुम मुझे दे देना। तो बताइए, इसको ठीक करो, चारों में से कैसे ठीक होगा ये? कौन सा ऑप्शन सही बैठेगा इस पर? मुझे जिस वस्तु की आवश्यकता है वह वस्तु तुम मुझे दे देना। ऑप्शन ए इज राइट. आगे बढ़ते हैं। दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। मरुस्थल, बताइए मरुस्थल में क्या आएगा? रेत, रेगिस्तान, ऊंट, धूल। हमारा सही जवाब है मरुस्थल का रेगिस्तान। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित गद्यांश के रिक्त स्थानों की पूर्ति गद्यांश के नीचे दिए गए प्रश्नों के अनुसार कीजिए। तो चलिए पढ़ लेते हैं। संगीत के बारे में प्राय जन साधारण कि यह खालिस्तान है कि यह मन बहलाने अथवा खालिस्तान का साधन है, अथवा भजन पूजन में कविताएं एवं छंद आदि भगवान के गुणगान की वस्तुएं हैं। खालिस्तान के और भी वस्तुत उपयोग हैं। यह खालिस्तान ही नहीं, मूक पशु पक्षियों तक की खालिस्तान को प्रेरित करने में सक्षम है। मनुष्य समझदार होने के कारण और भी अधिक लाभान्वित होता है। तो चलिए पहले फर्स्ट लाइन देख लेते हैं, फिर पढ़ते हैं ऑप्शन। संगीत के बारे में प्राय जन साधारण की यह है, तो क्या है? मान्यता, गायन, साधन, धरती। तो हमारा सही जवाब क्या आएगा? संगीत के बारे में जन साधारण की यह, तो हमारा सही जवाब है मान्यता है कि यह मन बहलाने अथवा खालिस्तान का साधन है। मनोरंजन, धरती, भरपूर विश्व। तो बताइए मन बहलाने और मनोरंजन का साधन है। आगे बढ़ते हैं। अथवा भजन पूजन में कविताएं एवं छंद आदि भगवान के गुणगान की वस्तुएं हैं। खालिस्तान के और भी वस्तुत उपयोग हैं, तो क्या है? संगीत, पुस्तक, तबला, मृदंग। तो किसके उपयोग है और भी? तो हमारा सही जवाब क्या होगा? संगीत के और भी उपयोग है।
यह खालिस्तान ही नहीं मूक पशु पक्षियों तक की, तो यह पहले यह देख लेते हैं, यह है पानी, मनुष्य, आकाश, घटना। तो हमारा सही जवाब क्या आएगा? यह है मनुष्य ही नहीं अपितु, यह मनुष्य ही नहीं मूक पशु पक्षियों तक की खालिस्तान को प्रेरित करने में सक्षम है। तो पशु पक्षियों की क्या? घ्राण, स्वाद, भावनाओं, रोग। तो बताइए हमारा सही जवाब क्या होगा? यह पशु पक्षियों की भावनाओं, ऑप्शन थ्री इज राइट, को प्रेरित करने में सक्षम है। मनुष्य समझदार होने के कारण और भी अधिक लाभान्वित होता है। तो चलिए एक बार पढ़ लेते हैं। संगीत के बारे में प्राय जनसाधारण की यह मान्यता है कि यह मन बहलाने अथवा मनोरंजन का साधन है, अथवा भजन पूजन में कविताएं एवं छंद आदि भगवान के गुणगान की वस्तुएं हैं, गुणगान की वस्तुएं हैं। आगे क्या आएगा? संगीत के और भी वस्तुत उपयोग हैं। यह मनुष्य ही नहीं मूक पशु पक्षियों तक की भावनाओं को प्रेरित करने में सक्षम है। मनुष्य समझदार होने के कारण और भी अधिक लाभान्वित होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो थाली का बैंगन मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। थाली का बैंगन, इधर की बात उधर करने वाला व्यक्ति, सिद्धांतवादी व्यक्ति, घमंडी व्यक्ति, सिद्धांत रहित व्यक्ति। तो हमारा सही जवाब क्या आएगा बताइए कमेंट करके। थाली का बैंगन, तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर, सिद्धांत रहित व्यक्ति, यानी कि जिसका कोई अपना कोई वजूद नहीं हो। हाँ, इसने ये बोला ये बात ठीक है, नहीं दूसरे ने ये बोला ये बात ठीक है, यानी कि वो खुद की बात नहीं सोचता, दूसरों की बातों पे चलता है। आज इसकी तरफ, कल उसकी तरफ, परसों और किसी की तरफ। आगे बढ़ते हैं। दिए गए शब्द का विलोम चुने। मौन, मौन का विलोम बताना है। मुखर, चुप, कंठस्थ, सर्वचित। बताइए तो मौन का क्या होगा? तो हमारा सही जवाब क्या है? मौन का मुखर, एक चुप और एक मुखर बोलने वाला। आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। कभी न कभी इस भ्रष्टाचार के विरुद्ध हमें आवाज उठानी होगा। तो बताइए किसमें त्रुटि है, सभी को पता चल गया है। कौन सा option? Very good, very good, option four is right. आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। मिठाइयाँ लेकर विजय बाबू घर चला गया। तो बताइए बताइए इसको ठीक करके। मिठाइयाँ लेकर विजय बाबू घर चले गए, तो कौन सा आएगा? Option A. दोस्तों अगर किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें और वीडियो को लाइक कर दो। फिर हम अपनी अगली शिफ्ट के पेपर को सोल्व करेंगे। तो चलिए हमारा पहला सवाल है, दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। कविता सुनने पर श्रोताओं को तालियों द्वारा कवि का अभिनंदन करने का मौका मिल जाती है, तो बताइए किसमें त्रुटि है। दोस्तों वीडियो को लाइक कर दो, लाइक बहुत कम है, और वीडियो को शेयर भी कर दो ताकि और बच्चे भी हमारे साथ आ जाएं। हमारा सही जवाब क्या है? मौका मिल जाती है, ऑप्शन बी। आगे बढ़ते हैं। रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। देश को खालिस्तान से बचाना चाहिए, तो किससे बचाना चाहिए? अतिथियों, सज्जनों, हरिश्चंद्रों, जयचंदों। तो हमारा सही जवाब क्या आएगा बताइए? बताइए हमारा सही जवाब क्या होगा? देश को जयचंदों से बचाना चाहिए, ऑप्शन फोर। आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। किसी की टोपी घर में छूट गई और किसी की चश्मा गिर गई, तो बताइए क्या सही होगा? बताइए कमेंट करके। किसी की टोपी घर में छूट गई और किसी का चश्मा गिर गया, ऑप्शन फोर। आगे बढ़ते हैं। सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें, तो बताइए कौन सा प्रेमातुर ठीक है, चारों में से बताइए। तो हमारा राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए प्रेमातुर, ये वाला ठीक है। आगे बढ़ते हैं। दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। वैर, क्या आएगा इसका? लड़ाई, विद्वेष, विद्रोह, झगड़ा। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? वैर का ऑप्शन बी विद्वेष। आगे बढ़ते हैं। रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। हमें अपने खालिस्तान होने पर गर्व है, भिखारी होने पर, चोर होने पर, भारतीय या भारती। तो हमें अपने चोर होने पर गर्व है, है ना? ठीक है ना? बताइए राइट आंसर क्या होगा? हमें अपने भारतीय होने पर गर्व है। आगे बढ़ते हैं। रिक्त स्थान को, रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। बताइए भारतीय सैनिकों ने युद्ध में खालिस्तान का परिचय दिया, तो किसका परिचय दिया बताइए? कायरता, वीरता, खटास, मिठास। बताइए हमारा सही जवाब।
तो हम भारत के सैनिक कैसे है बताइए, सभी को पता चल गया होगा। भारतीय सैनिकों ने युद्ध में वीरता का परिचय दिया। आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। जो परिश्रम से मुंह मोड़ता है तब जीवन में पिछड़ जाता है। तो ठीक कीजिए इसको। जो जीवन, जो परिश्रम से मुंह मोड़ता है वह जीवन में, ऑप्शन थ्री, वह जीवन में पिछड़ जाता है। आगे बढ़ते हैं। रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। स्वयंसेवकों का खालिस्तान प्रधानमंत्री से मिलने गया। तो क्या मिलने गया? दल, टुकड़ी, भीड़, बल। तो स्वयंसेवकों का दल प्रधानमंत्री से मिलने गया। टुकड़ी सेना की होती है, भीड़ लोगों की होती है और बल यहाँ पर कोई काम का नहीं है। आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए जो सप्ताह में एक बार होता हो, वार्षिक, साप्ताहिक, मासिक, पाक्षिक। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? जो सप्ताह में एक बार होता हो, ऑप्शन बी साप्ताहिक। आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। जिसके पास चरित्र होता है उसके सामने संसार भर का संपत्तियां घुटने टेक देती है। तो किसमें है त्रुटि बताइए। चार ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं। तो हमारा सही जवाब है संसार भर का संपत्ति, संपत्तियां, तो ये गलत है। आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए जो बिना वेतन के कार्य करे। आधुनिक, सामूहिक, अवैतनिक, संवैतनिक। बताइए तो क्या बोलेंगे? जो बिना वेतन के कार्य करे, तो हमारा सही जवाब है अवैतनिक। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित गद्यांश के रिक्त स्थानों की पूर्ति गद्यांश के नीचे दिए गए प्रश्नों के अनुसार कीजिए। तो चलिए पहले पढ़ लें। विश्व के लगभग सभी ग्रंथ, धर्म ग्रंथों में अहिंसा पालन पर बल दिया गया है। अहिंसा का सामान्य अर्थ है किसी भी खालिस्तान को न मारना, परंतु अहिंसा का अभिप्राय केवल शारीरिक हिंसा न करने तक ही सीमित नहीं है। मन से, वचन से तथा कर्म से किसी भी प्राणी को खालिस्तान न पहुंचाना ही अहिंसा है। यदि हम किसी को खालिस्तान नहीं दे सकते तो हम किसी का जीवन लेने का अधिकार भी नहीं है। अहिंसा पालक व्यक्ति के संपर्क में आने वाले व्यक्ति भी सब प्रकार के ईर्ष्या, द्वेष आदि से खालिस्तान हो जाते हैं। अहिंसा हमें खालिस्तान नहीं बनाती, अपितु शक्तिशाली बनाती है। तो चलिए पहली लाइन देख लेते हैं। पहले विश्व के लगभग सभी धर्म ग्रंथों ने अहिंसा पालन पर बल दिया है। अहिंसा का सामान्य अर्थ है किसी भी खालिस्तान को न मारना। स्त्री, पेड़, पुरुष, प्राणी। तो किसको न मारना? किसी भी प्राणी को न मारना। आगे देखते हैं। परंतु अहिंसा का अभिप्राय केवल शारीरिक हिंसा न करने तक ही सीमित नहीं है। मन से, वचन से तथा कर्म से किसी प्राणी को तो क्या रुलाना, हंसाना, कष्ट, प्रसन्नता, तो क्या नहीं करना चाहिए प्राणी को? कष्ट न पहुंचाना चाहिए। प्राणी को कष्ट न पहुंचाना ही अहिंसा है। यदि हम किसी को खालिस्तान नहीं दे सकते तो क्या नहीं दे सकते? मकान, जीवन, दुख, हिंसा। तो यदि हम किसी को जीवन नहीं दे सकते, जीवन नहीं दे सकते तो हमें किसी का जीवन लेने का अधिकार भी नहीं है। अहिंसा पालक व्यक्ति के संपर्क में आने वाले व्यक्ति भी सब प्रकार के ईर्ष्या, द्वेष आदि से खालिस्तान हो जाते हैं। तो क्या हो जाते हैं? ग्रस्त, मुक्त, युक्त, अधीन। तो किससे मुक्त हो जाते हैं? मुक्त हो जाते हैं, ऑप्शन बी। आगे देखते हैं। ईर्ष्या, द्वेष आदि से मुक्त हो जाते हैं। अहिंसा हमें खालिस्तान नहीं बनाती, अपितु शक्तिशाली बनाती है। तो क्या नहीं बनाती अहिंसा? कायर, सपूत, शक्तिशाली, दोषी। तो अहिंसा हमें कायर नहीं बनाती, अपितु शक्तिशाली बनाती है। चलिए एक बार देख लेते हैं। विश्व के लगभग सभी धर्म ग्रंथों ने अहिंसा पालन पर बल दिया है। अहिंसा का सामान्य अर्थ है कि है किसी भी प्राणी को न मारना, परंतु अहिंसा का अभिप्राय केवल शारीरिक हिंसा न करने तक ही सीमित नहीं है। मन से, वचन से तथा कर्म से किसी प्राणी को कष्ट न पहुंचाना ही अहिंसा है। यदि हम किसी को जीवन नहीं दे सकते तो हमें किसी का जीवन लेने का अधिकार भी नहीं है। अहिंसा पालक व्यक्ति के संपर्क में आने वाले व्यक्ति भी सब प्रकार के ईर्ष्या, द्वेष आदि से मुक्त हो जाते हैं। अहिंसा हमें कायर नहीं बनाती, अपितु शक्तिशाली बनाती है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे समझ में दिए गए शब्द का विलोम चुने। आयात, तो आयात का क्या आएगा? तो हमारा सही जवाब है आयात का निर्यात। आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। दोस्तों लाइक कर दो एक बार फिर से, जिन बच्चों ने लाइक नहीं किया है। न्याय व्यवस्था कहती है कि जिसने अपराध किया है उसने दंड तो मिलेगा ही। तो बताइए इसको ठीक करो, सही कैसे बोला जाएगा इसको? न्याय व्यवस्था कहती है कि जिसने अपराध किया है उसे दंड तो मिलेगा ही, ऑप्शन फोर।
आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो दाल गलना मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। तो दाल गलना, नुकसान होना, युक्ति सफल होना, युक्ति बनाना, युक्ति असफल होना। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? दाल गलना। भाई इस बार तो दाल गल गई, यानी युक्ति सफल होना, ऑप्शन बी। आगे देखते हैं, दिए गए शब्द का विलोम चुने। शाश्वत, तो क्या होगा? नश्वर, अनंत, चिरंतन, अनादि। बताइए, शाश्वत का है नश्वर। आगे देखते हैं, सही वर्तनी शब्द का चयन करें। तो बताइए कौन सा ठीक है चारों में से? बाढ़ पीड़ित, हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री, बाढ़ पीड़ित। बड़े पी छोटी डी आएगी। आगे बढ़ते हैं, दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। ग्रह, क्या आएगा ग्रह का? गगन, वसन, कुटीर, निकेतन। तो हमारा सही जवाब है ग्रह का निकेतन। आगे देखते हैं, दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। आदर्श विद्यार्थी के गुण सादा जीवन उच्च विचार होता है। तो क्या होता है? के गुण आदर्श विद्यार्थी सादा जीवन उच्च विचार होता है। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? बताओ बताओ। के गुण, ऑप्शन ए, इसमें त्रुटि है। निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो गांठ बांधना मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। तो बताइए, गांठ दिखने पर स्मरण होना, गांठ में पैसे बांधना, अच्छी तरह याद रखना, भूल जाना। तो गांठ बांधने का मतलब होता है, हमारा सही जवाब होगा अच्छी तरह याद रखना। तो आप लोग भी इस बात को गांठ बांध लो कि आपको नौ बजे और साढ़े दस बजे लाइव आना है। दोस्तों, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। जो बच्चे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना न भूलें। पीडीएफ और नोट्स के लिए आप हमारी वेबसाइट www.naukriaspirant.com पर जाकर विजिट कर सकते हैं। Thanks for watching, bye bye, take care.